और आज जो मैं आपको पैटर्न सिखाने वाला हूँ, यहाँ पर उसी के बेस पर सारे ट्रेड लगे हुए थे। आपने देखा रिजल्ट कितना अच्छा रहा और मेरे तीनों ट्रेड जो लगे हुए थे वो काफ़ी अच्छे से विन हो गए। रिजल्ट दिखाना चाहूँ तो मैं आपको, ये आप देख सकते हो, सारे ट्रेड मेरे यहाँ पर विन ही आपको दिखेंगे। टाइटल और थंबनेल देखकर तो समझ गए होंगे आप। आज हम सीखेंगे डबल candlestick pattern के बेस पर किस तरह से ट्रेडिंग की जाती है। डबल candlestick pattern बहुत सारे बनते हैं मार्केट में, लेकिन जिस पैटर्न के बेस पर हमें प्रॉफिट मिलेगा सिर्फ हम उसकी ही बात करेंगे। अब ऐसा नहीं हमेशा उसके बेस पर प्रॉफिट ही होगा, हमें लॉस भी देखने के लिए मिलेगा। लेकिन एक बात आप याद रखें, हमें कभी भी किसी पैटर्न पर डिपेंड नहीं होना है, हमको मार्केट में अलग अलग तरह से एनालाइज करते रहना है। अब जो यहाँ पर मार्केट में नए ट्रेडर हैं तो वो भी इस वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि हर चीज मैं यहाँ पर बारीकी से समझाने वाला हूँ, आपको जरूर समझ आएगा। आपका ट्रेड किस तरह से लगाना है, डाउन का ट्रेड किस तरह से लगाना है, सभी इस वीडियो में हम कवर करेंगे। आपने मेरे ट्रेड देखे किस तरह से विन हुए और इसी तरह से आप भी मार्जिन करोगे, अच्छा खासा पैसा कमाने लगोगे। हमारी क्लासेस जब तक चल रही हैं सारी क्लासेस को देखें, ये मेरा वादा है। कोर्स का एंड होने से पहले आपको एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने में हेल्प कर दूंगा। बाकी अगर आप मार्केट को टाइम दोगे, जो आपको सिखाया जा रहा है उसको आप नोट करोगे, तभी आप मेरी तरह एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाओगे। तो चलिए अपने ड्राइंग टूल पर चलते हैं और समझते हैं डबल candlestick pattern क्या है। आप सभी के सामने मैंने ओपन कर लिया अपना पेन टूल और सबसे पहला पैटर्न हमारा बुलिश इंगल्फिंग होगा। आपने इस पैटर्न को बहुत सुना होगा, बहुत देखा भी होगा बनते हुए मार्केट में, और जो इसको नहीं जानते हैं वो यहाँ पर इस वीडियो को देखने के बाद सीख जाएंगे। इस पैटर्न के बेस पर हमको अप डायरेक्शन में ट्रेड मिलता है, ठीक है। लेकिन कहाँ मिलेगा, किस टाइम शॉर्ट शॉर्ट लगेगा, कहाँ लॉस होगा, ये किसी को नहीं पता। तो आज की वीडियो में वही कवर करेंगे। सारी डिटेल्स आपको बुलिश इंगल्फिंग बेरिश इंगल्फिंग में देने वाला हूँ। बुलिश इंगल्फिंग में सबसे पहले क्या होता है, तो चलिए इसको पहले बारीकी से समझते हैं। ये पैटर्न कहाँ बनने वाला है। मैंने आपको मार्केट में ट्रेंड के हिसाब से समझाया था कि मार्केट में हमको ट्रेड एच एल पर मिलते हैं। अब बहुत से भाइयों को नहीं पता तो अपनी लास्ट क्लास देख सकते हैं, जिससे आपका सब कुछ क्लियर हो सके। यहाँ पर अगर ये पैटर्न बनेगा तो हमें अप डायरेक्शन में ट्रेड लगाना है, क्योंकि यहाँ पर ट्रेंड अप है और हम अप के ट्रेंड में अप डायरेक्शन में ही ट्रेड लगाने वाले हैं और हम डाउन के ट्रेंड में ऊपर के साइड ट्रेड लगाएंगे। अब पैटर्न यहाँ पर किस तरह से बनेगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। पहले देखिए, हम यहाँ पर कभी भी अप ट्रेंड में ऊपर के साइड हॉरिजॉन्टल लाइन या फिर ट्रेंड लाइन कुछ भी नहीं लगाएंगे, क्योंकि वहां से वो एक काम करता है रेजिस्टेंस का, और रेजिस्टेंस यहाँ पर कभी भी ब्रेक हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर पैटर्न अपना अप डायरेक्शन का है, यानी ट्रेंड अपना अप है। तो समझिए इस बात को मैं क्या कहना चाहता हूँ। यहाँ पर आपने पहले देखा मार्केट का ट्रेंड अप है, तभी आप कंफर्म हो गए कि हमको बुलिश इंगल्फिंग के बेस पर जब ये पैटर्न बने अप डायरेक्शन में ट्रेड लगाना है। उसके बाद क्या होने वाला है ध्यान से देखिएगा। मार्केट में क्या होगा, सबसे पहले ग्रीन कैंडल्स ऊपर जाएंगी, इस तरह से आप मान सकते हो। उसके बाद मानकर चलिए यहाँ से मार्केट रिवर्स होती है, एक इन्वर्टेड हैमर बनता है, उसके बाद मार्केट यहाँ से रिवर्स होती है और रेड कैंडल हमें देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो इस तरह से मार्केट नीचे आती है। अब मानकर चलिए जो आपने ट्रेंड लाइन लगा रखी थी, चलिए वही आ गई यहाँ पर, और जो आपकी ट्रेंड लाइन है उसके टच होने के बाद या फिर किसी भी तरह से आप मान लीजिए आपकी ट्रेंड लाइन के पीछे यहाँ पर लास्ट मोमेंट पर एक इस तरह से रेड कैंडल क्लोज हो गई, रेड कैंडल ही होगी। उसके बाद आपको तो मैंने बता रखा है कि टच होते ही थर्ड टच पर अप डायरेक्शन में ट्रेड आपको लगाना है, ठीक है, आप वहां से लगा सकते हो, लेकिन उसके बाद कंफर्मेशन लेने की बारी आ चुकी है। अब तक तो वो सिर्फ एक कह सकते हो आप एक अंदाजा लगाया जा रहा था कि यहाँ पर नेक्स्ट कैंडल ग्रीन आएगी, लेकिन जब यहाँ पर एक पैटर्न बन जाएगा तो यहाँ पर आपकी श्योरिटी हंड्रेड परसेंट हो जाएगी और आपकी ट्रेड जरूर विन होगी। देखिए यहाँ पर इस तरह से ग्रीन कैंडल आए, ठीक है। ग्रीन कैंडल की कंडीशन क्या रहेगी, वो ग्रीन कैंडल इस रेड कैंडल से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है, तभी उसको हम बुलिश इंगल्फिंग कहेंगे। बुलिश इंगल्फिंग का मतलब है कि ग्रीन कैंडल ने कोई रेड कैंडल इंगल्फ यानी छिपाई हो, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या पता लगा कि इस कैंडल ने इस तरह से बनकर पिछली कैंडल को इंगल्फ किया। इंगल्फ होने के बाद आपने देखा कुछ शर्तें मानी जाएंगी, सभी को नोट करना कि हम यहाँ पर कुछ हॉरिजॉन्टल लाइन लगाएंगे। देखिए वो हॉरिजॉन्टल लाइन कहाँ कहाँ लगेंगी पहले उनको समझते हैं। जो ये हमारी रेड कैंडल होगी, अगर इसकी विक जो है इस ग्रीन कैंडल के हंड्रेड परसेंट से छोटी है तो पहले हम हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पर लगाएंगे। सबसे पहले लेवल सीख लीजिए। सेकंड होगा यहाँ पर इसके हंड्रेड परसेंट पर, थर्ड होगा इस ग्रीन कैंडल के फिफ्टी परसेंट पर, ठीक है। इस तरह से तीन हमारे लिए की लेवल्स होते हैं। अब क्या होगा, नेक्स्ट कैंडल अगर डायरेक्टली ऊपर जा रही है तो आपको ट्रेड नहीं करना है। सिर्फ क्या देखने के लिए मिला आपको, मार्केट में जो आपने हॉरिजॉन्टल लाइन लगा रखी है उनको पहले वो टच करे, ठीक है। और टच होने को हम यहाँ पर कहते हैं रिट्रेसमेंट। रिट्रेसमेंट कैसे होगा, यहाँ पर कैंडल ऊपर जाने लगी, किसी भी एक लेवल को टच कर कर ऊपर जाए, ठीक है। सिंपल सी बात है कि किसी भी एक लेवल को टच करे या फिर दो लेवल्स को ब्रेक कर कर नीचे चली गई, रेड बन गई, लेकिन एक लेवल से ऊपर है तो यहाँ पर अभी भी इस पैटर्न को कंटिन्यूएशन माना जाएगा और आपकी ट्रेड यहाँ पर अभी भी विन हो सकती है। लेकिन जिस तरह से यहाँ पर एक रिट्रेसमेंट कैंडल रेड बनी, तो रिट्रेसमेंट कैंडल अगर रेड बन जाती है तो आपको चाहिए कंफर्मेशन कैंडल, यानी क्या क्या आ जाएगा। देखिए कोई भी कैंडल इन लेवल्स के तीनों के तीनों लेवल्स के नीचे क्लोज ना हो। जैसे यहाँ पर तीनों कैंडल्स के क्लोज होंगी तो यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन किसी काम का नहीं, पैटर्न काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर रूल यही है कि एक ना एक विक यहाँ पर होनी चाहिए जो कि यहाँ पर किसी कैंडल के बॉडी ने ब्रेक ना की हो। तो एक बात आप नोट कर लेना, अगर किसी भी कैंडल ने कोई भी लेवल ब्रेक कर दिया तो वो लेवल अब फेल हो चुका है, वो किसी काम का नहीं है। तो यहाँ पर यही है कि यहाँ पर दो लेवल्स फेल हो गए, थर्ड लेवल हमारे लिए काम कर रहा है। तो देखिए मानकर चले यहाँ पर रेड कैंडल बनी, अब यहाँ पर हमको सबसे पहले चाहिए कंफर्मेशन कैंडल। कंफर्मेशन कैंडल यहाँ पर चाहे छोटी ही क्यों ना बने पर ग्रीन बननी चाहिए। अगर यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनती है तो आपको नेक्स्ट कैंडल पर अप डायरेक्शन में ट्रेड लगाना है, वो भी फुल सिक्योरिटी के साथ, ठीक है।
इस तरह से आप अपनी ट्रेड विन करोगे अप डायरेक्शन में ट्रेड लगाकर। अभी समझते हैं अगर यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनती है, ठीक है, ये ग्रीन कैंडल बनी, नीचे आई, ऊपर गई, ठीक है, ये तो हमारे लिए और भी अच्छी कंफर्मेशन है। नेक्स्ट कैंडल पर आपका ट्रेड लेंगे और अपनी ट्रेड यहाँ पर विन हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत से भाई पूछेंगे, मान लिया हमने लेवल लगा दीजिए और अब यहाँ पर ये कैंडल टच ना करे, टच ना करके फिर नेक्स्ट कैंडल ऊपर चली जाए, इस तरह से मार्केट ऊपर निकल जाए, तो अब ये हमारे लेवल्स किस काम के? सिंपल सी बात है, ये जैसे ऊपर जाएंगे इनको नीचे आना होगा और जैसे ही नीचे आकर किसी भी एक लेवल को वही काम फिर से होगा, टच करे, रिट्रेसमेंट करे, आपका ट्रेड लगाना है, ठीक है। बुलिश इंगल्फिंग बेस पर आपको आपका ट्रेड किस तरह से लगाना है वो मैंने आपको समझा दिया। ये तीन की लेवल्स लगेंगे, यानी हॉरिजॉन्टल लाइन लगेगी, आप अपने माइंड में भी इनका सेटअप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से इसके बेस पर अप डायरेक्शन में ट्रेड लगाया जाएगा अप ट्रेंड पर। चलिए अब डाउन का समझते हैं। नेक्स्ट हमारा पैटर्न होगा डबल candlestick पैटर्न में bearish engulfing. Bearish engulfing का भी काम वही होगा, जिस तरह से बुलिश इंगल्फिंग अप का ट्रेड ले रहा था, यहाँ पर हमको डाउन का ट्रेड मिलने वाला है, ठीक है। तो कैंडल्स किस तरह से जाएंगे सबसे पहले वो समझिए। मानकर चलिए कुछ कैंडल्स नीचे आई, ठीक है, इसको अच्छे से बनाते हैं। तो आपने देखा कि यहाँ पर बेरिश इंगल्फिंग पैटर्न चल रहा है। अब ट्रेंड यहाँ पर क्या होना चाहिए, ट्रेंड जाहिर सी बात है डाउन होना चाहिए, अच्छा खासा डाउन होगा जिससे आपकी कंफर्मेशन और ज्यादा बन जाए। देखिए यहाँ पर तीन इस तरह से बन गया, फिर चार बन गए, जो भी बने नंबर्स बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा, एक मान लीजिए जैसे ग्रीन कैंडल आना स्टार्ट करती है, ओके। अब यहाँ पर मान कर चले कोई अपनी लाइन है, ट्रेंड लाइन है, जो यहाँ पर काफी अच्छा लेवल है। अब यहाँ पर टच मिला तो आपने डाउन का ट्रेड लगा दिया, लेकिन कभी कभी लॉस होता है, तो लॉस होने के बाद आपको क्या करना है, फिर से ट्रेड लगाना है, ठीक है। लेकिन आपका जो पैसा है वो इस लाइन के नीचे रहना चाहिए, यानी आप कह सकते हो यहाँ पर इसके बेस पर डाउन का ट्रेड इसी तरह से मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर टच मिला, ओके। टच मिलने के बाद हमें क्या करना है, सिंपली एक कैंडल बने, जो जिस तरह से बुलिश इंगल्फिंग में रेड कैंडल इंगल्फ हो रही थी, यहाँ पर ग्रीन कैंडल इंगल्फ होगी, वो भी रेड कैंडल द्वारा। और यही वो पैटर्न था जिसके बेस पर कुछ टाइम पहले मैंने तीन ट्रेड लगाए थे तो दस हजार रुपए से, जो काफी अच्छे से आपके सामने विन हुए। अब यहाँ पर देखिए ग्रीन कैंडल, रेड कैंडल, ठीक है, और रेड कैंडल ने इंगल्फ किया, ये इसकी थोड़ी मान लीजिए विक है कैंडल की, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले ग्रीन कैंडल हंड्रेड परसेंट पर लेवल लगेगा, फिर इसकी विक पर, फिर इस कैंडल के फिफ्टी परसेंट पर, ओके। इस तरह से यहाँ पर तीन लेवल्स लगेंगे। नेक्स्ट कैंडल बनना स्टार्ट करे, ऊपर आए, किसी भी लेवल पर टच करे तो आपको एक बार ट्रेड देख लेना है कि यहाँ पर कैंडल क्या करना चाहती है। ग्रीन भी बन सकती है तो भी आप ट्रेड लगा सकते हो डाउन का, लेकिन इन लेवल्स के नीचे इसको बनना होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए मानकर चलिए अभी बन गई तो आपको फिर डाउन का ट्रेड लगाना है, ओके। इस तरह से यहाँ पर अप एंड डाउन के ट्रेड आप लगाओगे इन पैटर्न्स के बेस पर। सेम वही पैटर्न है ये, ये सिर्फ इतना ही कि इसके बेस पर डाउन का ट्रेड लगता है, उसके बेस पर अप का लगता है। तो उम्मीद है आप लोगों को आज की क्लास पसंद आई होगी। मैंने आपको bearish engulfing, bullish engulfing काफी अच्छे से समझा दिया है। वो मेरा वी I P group join कर सकते हैं प्रॉफिट करने के लिए, अगर आपके पास मार्केट को एनालाइज करने का टाइम नहीं है तो। तो इस क्लास में मुझे इतना ही बताना था आपको। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, बाकी चैनल पर अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.